हेलो फ्रेंड्स, मैं malikakhurana healthyrecipeshome में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम बनाएंगे italian seasoning. इस seasoning को हम पिज़्ज़ा, मकरौनी और इवन हम चीले में भी डालेंगे तो ये बहुत टेस्टी लगता है। बहुत सारी डिशेस में इस seasoning का यूज़ होता है। ये seasoning हम फ्रेश लीव्स से बनाएंगे जो कि मेरे घर पे लगे हैं। तो चलिए इंस्टेंट italian seasoning बनाना शुरू करते हैं। ये अजवाइन का प्लांट है जिसे ओरिगेनो प्लांट भी कहते हैं। इससे हम कुछ लीव्स निकाल लेंगे। ये देखिए, ये बेसिल लीव्स हैं जिसे नियाज़बो भी कहते हैं। इसकी भी हम कुछ लीव्स निकाल लेते हैं। ये तुलसी का पौधा है। तुलसी भी दो तरह की होती है, एक राम तुलसी, एक श्याम तुलसी। ये श्याम तुलसी है, इसकी भी हम कुछ लीव्स निकाल लेंगे। तुलसी की लीव्स ऑप्शनल हैं। अब हम ये करी लीव्स ले रहे हैं। italian seasoning में ये जो लीव्स हैं ये ऑप्शनल हैं, लेकिन साउथ इंडियन डिशेस में इसका बहुत यूज़ है। ये हमने सारी लीव्स ले ली हैं। अब वन बाय वन करके हम इनको वॉश करेंगे और ड्राई करेंगे। सबसे पहले हम करी लीव्स को वॉश करते हैं। वॉश करने के बाद इसे टॉवल पे रख के थोड़ा सा सुखा लेंगे। हम तो ये इंस्टेंट बना रहे हैं तो हम माइक्रोवेव में सुखा रहे हैं, और यदि आप चाहें तो आप इसे धूप में भी सुखा सकते हैं। इन लीव्स को हम माइक्रोवेव सेफ प्लेट में रखेंगे और तीन मिनट के लिए हम माइक्रोवेव करेंगे। ये ध्यान रखना है कि लीव्स एक के ऊपर एक नहीं आनी चाहिए, सब अलग-अलग कर देनी है। ये देखिए, ये ड्राई हो गई हैं और ये देखिए कलर भी चेंज नहीं हुआ। अब हम बेसिल लीव्स लेंगे और इसे भी वॉश करके ड्राई करेंगे। माइक्रोवेव सेफ प्लेट में डालेंगे और थ्री मिनट के लिए इसे माइक्रोवेव करेंगे। ये देखिए, ये टूट रही हैं, इसका मतलब ये भी ड्राई हो गई हैं। अब हम अजवाइन लीव्स को वॉश करेंगे और ड्राई करेंगे। इसे भी हम माइक्रोवेव में ड्राई करने के लिए रख देंगे, लेकिन अजवाइन लीव्स को टाइम ज़्यादा लगता है। इसे हमने 11 मिनट्स के लिए माइक्रोवेव किया है। हमने 4-4 मिनट के इंटरवल पे चेक किया, ये अभी ड्राई नहीं थी, ये सॉफ्ट थी। इसे वापस माइक्रोवेव करते रहे। ये देखिए, अब ये लीव्स टूट रही हैं तो ये ड्राई हो गई हैं, इसे भी हम निकाल लेंगे। अब हम तुलसी लीव्स को भी वॉश करके तीन मिनट के लिए माइक्रोवेव करेंगे। ये सारी लीव्स ड्राई हो गई हैं तो इसे हम हाथों से क्रश करेंगे। अजवाइन लीव्स और बेसिल लीव्स दोनों वन वन स्पून है। तुलसी और curry leaves half half teaspoon है। क्रश करने के बाद इसे हम ब्लेंडर में डाल देंगे। हम तो seasoning ब्लेंडर में बना रहे हैं, आप चाहें तो मिक्सी में भी बना सकते हैं, लेकिन मिक्सी में इसका फॉर्म प्रॉपर पाउडर हो जाता है और ब्लेंडर में ये प्रॉपर नहीं पीसी जाती, तो उससे टेस्ट और अच्छा आता है। अब हम ब्लेंडर में एक चम्मच गार्लिक पाउडर डालेंगे। ये गार्लिक पाउडर भी हमने घर पे बनाया है।
गार्लिक के छिलके हटा के इसे हमने सुखा लिया है। आप ये माइक्रोवेव में भी कर सकते हैं और या फिर धूप में भी कर सकते हैं। और यदि आप माइक्रोवेव में कर रहे हैं तो इसे थोड़ा सा क्रश कर दें और उसके बाद इसे माइक्रोवेव करें। One four teaspoon black pepper powder डालेंगे और half teaspoon mint powder. Mint powder भी हमने घर पे बनाया है। ये मिंट की लीव्स को लेके धो के सुखा के इसको ड्राई कर लिया है। One fourth teaspoon chilli flakes और हाफ टी स्पून सॉल्ट डाल देंगे। अब इन सबको हम ब्लेंडर में पीस लेते हैं। ये देखिए, ये कोर्सली ग्राइंड हुआ है, ये पाउडर फॉर्म नहीं है। यदि आपको पाउडर फॉर्म चाहिए तो आप इसे मिक्सी में पीस लें। ये देखिए, italian seasoning रेडी है। ये बहुत जल्दी भी बन गई है और बहुत फ्लेवरफुल भी है। इसका एरोमा पूरी किचन में महक रहा है। ये फ्रेश seasoning डालने से किसी भी डिश का स्वाद डबल हो जाएगा। अब आप भी ये इंस्टेंट italian seasoning बनाइए, खाइए और इन्जॉय करिए। और यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर करिए। Thank you.